जैने दोस्तों मैं वेपिन कुमार आपका अपने यूटूब चैनल पैपिस्टेडी पॉइंट में आपका आर्दिक स्वागत करता हूं जैसे कि दोस्तों आपको पता है हम आपको मैथ पढ़ा रहे हैं मैथ में हमारा जो टोपिक चला है मैंसुरेशन मैंसुरेशन में हम आपको बेलन बेस कोशन आज कराएंगे जो पिरिवेश वीडियो थी हमने आपको बेलन के सभी कंसेप्ट अच्छे से समझा दिये थे आगे बढ़ने से पहले आप वीडियो को लाइक करे वीडियो को शेयर करे और चैनल को सिस्क्राइब करे दोस्तों बढ़ते हैं हम कोशन पर कल हमने आपको कोशन कराए थे उससे आगे के कुछ और हम आपको कोशन कराते हैं तो कोशन स्कीन पर आ चुका है कोशन है हमारा दो बेलनों की आधार की तिरिज्जा दो अनुपात तीन के अनुपात में हैं और उनकी उचाईयों का अनुपात 5, अनुपात 3 हैं, उनके आयतनों का अनुपात क्या होगा, ठीके दोस्तों इस तरह के मैं जो वोल्यूम बेस कोशन थे, बेलन के मैंने आपको पिछली वीडियो में भी दो कोशन कराए थे, उसी कंसेप्ट को एक बर आपको हम रिवाइज करा देंगे, इसी तरीके कोशन है, यह भी यहाँ पर दिया गया है, आयतनों का हमें अनुपात निकालना है, बेलन का आयतन क्या होता है हमारा, बेलन का आयतन होता है, यनि वोल्यूम पाई आर स्क्वायर एच, इस फॉर्मले को आपको याद रखना है, तो निकालते दोनो का आइदनों कानुपात या नि पहला हुई-तब हर्स्त जो बेलान हमने वी इवन मान लिया इसे परकार आरवन स्कोर है स्वैयिए पधाई-तू-तू-तवार रीच यहां चोर्गेशड दोनों में कड़ जाएगा यहां होता है उनका अनुपात तो यह relation आपको डिरेक्ट याद रखना होगा यानि V1 अपोन V2 क्या होगा हमारा R1 का square into H1 upon R2 का square into H2 इस तरीके से आप इस formula को direct याद रखना फिर अब क्या करना इनके value put कर दो सिधा answer आ जाएगा R1 कितना है हमारा 2 यानि के 2 का square into H1 कितना है हमारा 5 यानि 5 इसी परकार R2 कितना है 3 3 का square into H2 कितना है हमारा 3 तो यहाँ पर कितना है दो का square 4 गुना 5 अपोन 9 गुना 3 यानि 4 पंजे 20 अपोन 9 27 यानि V1 रेशो V2 यानि बेलन के अईतनों का जो अनुपात होगा कितना हो जाएगा 20 अनुपात 27 यह इसका answer हो जाएगा ठीके दोस्तों यह हमने आपको समझा दिया है यह relation कैसे आता है तो आपको डिरेक्ट याद रखना है यानि जो V1 अपोन V2 होता है यानि R1 का square H1 अपोन R2 का square इंटू H2 इस relation को आपको याद होना चाहिए इससे हम वह बेलन के आयतनों का सम्मझ निकाल सकते यानि इस तरीके जो भी question आते उसको शोल कर लेंगे अब बढ़ते next question पर बढ़ते next question पर next question है हमारा एक बेलनाकार स्थम की वर्क प्रस 264 मीटर स्कॉयर है और उसका आयतन 924 मीटर क्यूब है इसके व्यास का इसकी उचाई से अनुपात गयाद कीजिए तो करते हैं क्या दिया है बेलन का वर्क प्रस दियाए हो और आयतन हमें व्यास और उसकी उचाई का अनुपात निकालना है व्यास कब निकलेगा जब हमारे पार तिरिज्जा हो और उचाई है याई का रहए होने चाहिए तो करते है जो जो द्याया है उन्हका इस्तिमाल गते वए कोशन को करेंगे उसकोय एWorkceks दिया है 254 और आयतन दिया है हमारा है 2247 मीटर क्यूब बेलन का, होता क्या है पाई आर इस्क्वायर एच अपॉन वर्कपरस्ट क्या होता है टू पाई आर एच इन दोनों के वैलू दी है तो वैलू रख देंगे आयतन है 925 वर्कपरस्ट है 264 यहां से जो करता उसको काट दो गद सको बचाएं सको मोद पाई से पाई केंसल हो जाए going यहाँ से आर अपॉन टू इजिकल तो आ जाए गा हमारा इसको काट लो कर जाएगा देखो यह कर जाएगा कितने से चार से 231 वटे 66 अब देख लो 11 से कड़ जाएगा 16 और 11 से कड़ जाएगा 12 नी 22 11 एकम 11 ठीक है जी अब 3 से कड़ जाएगा हमारा 3 से कड़ गए हमारा 7 बार 3 से कड़ गए 2 बार यानि कि 2 से 2 यानि R बराबर कितना आगे 7 मीटर R हमारी निकल गी कितनी 7 मीटर अब हमें और कैसे यह ओचाई यानि कि R की वैलू कोई से भी इक्वेशन में आप यहाँ पर रख सकते हैं और R की वैलू निकाल लेंगे यानि कि मैं यदि आयतन लेता हूँ पाई R स्क्वाइर S बराबर कितना है 924 तो यहां से R की वैलू पुट करो यानि R कितना है 7 यहां से H आज आएगा 924 बटे पाई R स्क्वाइर इनकी वैलू पुट कर देंगे यह होता है 22 बटे 7 और R का है 7 इंटू 7 एक साथ से 7 कैंसिल हो जाएगा यानि बच गया हमारा 924 बटे 22 बटे 7 ठीक है जी अब यहां से काट लो इक कर जाएगा 11 दूनी 22 1188 और 11 चुक 84 साथ से इसको काट दो सत्यकम 7 यानि कि 14 सत्य कितने होते 84 12 सत्य होते 84 ठीक है जी और 2 से इसको काट दो कितने बार 6 बार यानि कि H कितना आगे हमारा 6 मीटर है जी आजाएगा हमारा 6 मीटर अब यहां से रेडियस मिल गई हाइट मिली कि हमें निकानला था व्यास करेश और उच आएका यानि व्यास क्या होता है 33 का दो गुना यानि कि D into H क्या हो जाएगा हमारा 2R into H की वैलू जो भी होगी यानि के 2R की वैलू कितने ही 7 into H कितना है हमारा 6 यानि कितना 14 अनुपाद 6 इसको इस तरीके से लिख सकते हैं यह क्या हो जाएगा हमारा 7 अनुपाद 3 यह क्या हो गया हमारा final answer यह दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको समझ आ गया हुआ क्या क्या है आयतंदिया है वर्क प्रश्दिया है यहां से इन दोनों का हमने रेशो निकालता हूँ तो हमें R की वैलू निकल जाएगी R आ गई फिर R की वैलू कोई से भी इन में मान में रख सकते हैं और एच की वैलू निकाल लेंगे फिर व्यास क्या होता है तिर्जा का दोगुना तिर्जा का दोगुना क्या तो यह अनुपात यह यहां से इनकी बंटिप्लाइ 14.56 दोनों से इंक्या 2 से कड़ जाएगी तो 2 से काटेंगे 2 से काटेंगे 7 बार 2 से काटेंगे 3 बार तो यहां से हमारा जो यहनिके व्यास और हाइट का जो रेशो आया 7 अनुपात 3 आगे बढ़ते हैं नेस्ट कोशन पर दोस्त देखो कोशन है हमारा 1 सेंटीमीटर व्यास और 8 सेंटीमीटर लंबी एकतामी की चड़को खेच कर एक समान व्यास वाले एकतार के रूम में बनाया जाता है जिसके लंबाई 18 मीटर है इस तार की तिरिज्जा सेंटीमीटर में क्या होगी यह कोशन है हमारा इंपोटेंट कोशन है इस तरह कोशन पेपर में आ जाते हैं इस तरह के में क्या करते हैं अगर किसी एक चीज से कोई दूसरी चीज बनाए जा रहे है तो हमेशा याद रखना कि हम दोनों जो एक चीज से दूसरी चीज में बदला जा रहा है दोनों का आयतन बराबर लेंगे यानि सपोज दैट कोई मतलब यह मारकर है वाले एक तार के रूम में बनाया जाता है ठीक है जी सबसे पहले हम क्या करते है तामबे की छड़ का आयतन निकालते है आयतन क्या होता है पाई आर स्कॉर एच पाई ऐसी रखा हार क्या है व्यास दिया है कितना एक सेंटीमेटर तरिज्जे कितनी होजाएगी यानि व्यास के अद्धी 0.5 सेंटीमेटर स्कॉर इंटू हाइट कितनी है 8 सेंटीमेटर ठीक है दोस्तों यह हो गया हमारा तामबे की छड़ का आयतन उसके बाद हमें क्या बनाया है तार अब तार भी कैसा होता है एक बेलने क्या आकार का तार को मानते हैं तो तार का भी हम यहां से क्या निकाल लेंगे आयतन तार का आयतन पाई आर स्कॉर एच पाई ऐसी रखा आर हमें निकालनी है एच कितनी दिया है 18 मीटर अब यह बाकी दोगर सेंटी मीटर में है तो यह क्या सेंटी मीटर क्यों भेना है तो इसको भी हम मीटर को सेंटी मीटर में चेंज कर लेंगे क्योंकि आनसर भी हमें सेंटी मीटर में निकालना है तो 18 मीटर को सेंटी मीटर में चेंज करेंगे तो एक मीटर में कितने सेंटी मीटर सो तो इसमें सो से मंटिप्लाइ करा देंगे ठीक है यह हो गया हमारा तार का आयतन अब यहाँ से हमें तार की तिरिज्या निकानली तो दोनों आयतन को बराबर रख देंगे यानि पाई इंटु जीरो पोइंट फाइब का स्कॉर इंटु अठारा सो पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा हमारा यह हो जाएगा जीरो पॉइंट फाइप इंटु एट अपोन अठारा सो अब यहां से शोल कर लो एक तरीका तो यह है ऊपर निचे चार से गुना करा देंगे अगर तो चार से मंटिप्लाई कराए जिरो पॉइंट फोर में चार से मंटिप्लाई कराते हो तो कितना दाएगा पच्ची चुका शो और दो के बाद पॉइंट है तो यानि कि इसमें यदि में चार से उपर यहां चार से यहां तो यह कितना हो जाएगा उपर हो जाएगा हमारा 8 क्योंकि 4 की अब 0.4 में मंटिप्लाइ कराएंगे एक की गुन 8 में करा देंगे तो 8 और यहां कितना हो जाएगा यह 72 ठीक है दोस्तों और इसको यहां से काट लो आठ निम 72 यानि कितना हो गया एक बटे 900 कितना हो जाएगा यहां पर स्कॉयर हटाने के लिए दोनों पक्षों का वर्ग मूल ले देते हैं तो अंडरूट चड़ जाएगा जब अंडरूट से भार निकालेंगे तो एक का तो एक नो नुस्तों का यानि 30 जो आर आ जाएगा कितने हो जाएगी हमारी 30 एक बटे 30 सेंट पर आगे बढ़ते हैं दो शिरो से खुली एक बेलनकार नली धातू की बनी है इस नली की आंत्रिक व्याष 11.2 सेंटीमीटर है तता इसकी लंबाई 21 सेंटीमीटर धातू की परते कि स्थान पर 0.4 सेंटीमीटर मोटी है धातू का आयतन क्या है ठीक अच्छा कोर्षन है इस आपको को फोर्मले लिखाए थे उस बेश पर हम इस को करेंगे करते हैं क्या क्या दिया आए यानि के इस तरीके का वेलन है एक दातू है यह अगर और पर इसके अंदर एक और यह इसकी जो हाइड दी है लंबाई दी है कितनी लंबाई दी है 21 सेंटीमीटर दोस्तों और दोने श्रेश से खुली बेलना कार नली धातू छे बनी है इसकी आंतरिक व्यास व्यास दे दिया आंतरिक व्यास कितना यहां पर यहां पर दी तो होता व्यास इतना सेंटीमीटर यदि मुझे यहां से आर निकालनी हो तो आर क्या हो जाएगी इसकी आदियाने 5.6 सेंटीमीटर ठीके दोस्तों और कैपिटल यह तो आंतरिक है यानिके अंदर वाले की और पूरी तिरिज़ चाहिए तो क्या इसकी मोटाई है यानि की कैपिटल आर मान लेंगे जिए यहां पर हो जाएगी 5.6 प्लस मोटाई 0.4 यानि कितना 6 सेंटीमीटर तो इसका क्या निकालना धातु का आयतन धातु का यह तन क्या बताया था हमने पाई इन्टू कैपिटल आ स्क्वारे इन यह बताया था यह फोर्मूलला होता है खो यह पर र्योग करेंगे यह와 पर इसकी वैलो पूट कर दो पाई कितना होता है 22 सी केपिटल आ Holz कितना है वारा इस सेंटीमीटर मासी स्मूल आर यह इसकाई स्क्वार इंटू एच कितनी है 24 साथ से कर जाएगा कितनी बार तीन बार एक इतना होगा 22 इंटू यहां पर A-2-2 का फोर्मूला लग जाएगा यह जोड़ दो जोड़े गटा दो जोड़े तो कितना हो जाएगा हमारा इसको जोड़ते है यानि इस में इसको घटाय देंगे तो कितना फोर मंटिप्लाई भाई थरी आव इन सब के यहां पर क्या करा लगे इंटिप्लाई यह कितना हो जाएगा तीन गुना 22 यानि 66 यहां से अब कितना होगे 66 गोना 464 दो आंके बाद पॉइंट है इन दोनों की जब मंटिप्लाई करा देंगे तो कितना गया 306.24 और यह हमारा सेंटिमीटर क्यों ठीक है दोस्तों यह क्या हो जाएगा हमारा आंसर सिंपल से कोशन था बस जो यह मोटाई थी इसका खेलता है यहां से हमें क्या निकाल लेती जो बड़े वाले बेलन की तिरिज्जा है वह यहां से निकलेगी मोटाई को हम जो छोटे वाले की तिरिज्जा उसमें एड करके बड़े वाले की तिरिज्जा निकाल लेते और फिर एक खोकली बेलनकार नली जो लोही की बनी है 20 cm लंबी है तता इसके भारी और आंतरिक व्यास करम से 8 cm और 6 cm है इस नली के बनने में परियुक्त लोहे का आयतन कितना होगा शेम पिछले वाले कंसर्ट पर ही ये वाला भी कोशन होगा करते हैं कैसे था कुशन हमारा जो जो दिया है उसको लिको यानि लंबाई यानि हाइट दे दी है 20 cm उसके बाद व्यास यानि capital R और small r क्योंकि व्यास दिया है त्रिज्य क्या होती है व्यास की आधी यानि 4 cm और यह होगी हमारे 3 cm अब आएतन निकालना आएतन क्या था हमारा पाई capital R square minus small r square into height अब यहां पर इसकी वैलू put कर दो 22 शोटे साथ इंटू यह आर capital R क्या है हमारा चार यानि 4 का स्कृयर माइनस 3 का स्कृयर into क्या हो जाएगा हमारा 20 है यह हो जाएगा हमारा 16 माइनस 9 इसमें से इसको घटा देंगे तो कितना हो जाएगा हमारा 7 शाथ से 7 कैंशे लियानि 22 गूना 20 यानिया किना चार्षव चालिश सेंटिमीटर की होगा देट इस सिंपल सा कोशन ता बिल्कुल फोर्मुले बेस अब आते हैं नेस्ट कोशन पर आगे बढ़ते हैं आगे कोशन है हमारा दो बेलन ए तथा बी के आधारों के अर्ध बयार्ष तीन अनुपात दो तथा उनकी उचाई एन अनुपात एक के अनुपात में हैं यदि बेलन एक का अनुपात बेलन बी के अनुपात का तीन गुना है तो एन का मान होगा ठेके दो है यह और भी के आधारों का यानि अधारों के अर्दव्यास यह जो अधार के आर्ध व्यास का रेशों क्या है नहीं यह क्या है का रफ zaw familiar है तो सब्क immortality में तक ब्लुटल्यों में जो रेशन है वोलियूम का ब्लुटल्या को V1 और जो बेलन B है उसका वोल्यू मानले हमने V2 यदि बेलन A का आयतन B के आयतन का 3 गुना है तो N का मान ग्याद करना है यहां से अब वैलू पूट कर दो पाई R1 का स्क्वायर H1 इन्टू सूर इस इकल टू 3 इन्टू पाई R2 का स्क्वायर इन्टू H2 पाई से पाई कैंसल हो जाएगा R1 कितना है हमारा 3 यानि 3 का स्क्वायर H1 कितना है N यानि इस इकल टू 3 इन्टू R1 2 2 का स्क्वायर इन्टू H2 कितना है एक यहां से क्या करेंगा यान की वैलू निकाननी होगी तुन करो 3 का स्क्वायर 9 इन्टू N इस इकल टू 3 इन्टू 2 का स्क्वायर 4 इन्टू 1 3 से कर जाएगा 3 बार यानि N बराबर क्या आ जाएगा 4 बटे 3 यह हमें N का मान निकानना था यह हो जाएगा हमारा आंसर ठीके दोस्तों अब बढ़ते हैं नेस्ट कोर्षन पर नेस्ट कोर्षन पर आते हैं नेस्ट कोर्षन हमारा दो लंवर्ते बेलनों की तिरिज्जा का अनुपात दो अनुपात 3 है और उनकी उचाईयों का अनुपात 5 अनुपात 4 है तो उनके वर्क प्रस्ट का छितवल का अनुपात होगा ठीक है दोस्तो ओप्षन हमारे ये दिएवे हैं A, B, C और D कमेंट करके बताओ आप इस कांसर क्या आएगा आगे हम सोल कर आते हैं आपको देखो जी किस परकार करेंगे तिर्जाओ का जो अनुपाद दिया है यानि R1 और R2 का रेशो दिया है 2 अनुपाद 3 उसके बाद हमें हाइट यानि उचाई का जो अनुपाद दिया है H1 अनुपाद H2 5 अनुपाद 4 तो उनके वर्कपरस छेथपल का अनुपाद निकालना है वर्कपरस छेथपल होता है क्या है हमारा बेलन का वर्कपरस छेथपल यानि surface area of cylinder क्या होता है यानि 2 पाई R1 H1 अपोन 2 पाई R2 H2 यह हमारे 2 बेलन है ना तो दो नुपेलन का हो जाएगा यहां से जो कोमन है वो उसको काड़ दो यानि 2 पाई से 2 पाई कैंसिल हो जाएगा बचेगा क्या R1 H1 अपोन R2 और H2 आप इसको डिरेक्ट भी याद रख सकते हो यानि surface area of cylinder जो यह हमने पहले वाले का मानले surface area of cylinder 2 इसको आप डिरेक्ट इस फोर्मूले को यानि यह नया फोर्मूला बन गाए इस तरीके से आप इसको याद भी रख सकते हो यहां पर इसमें डिरेक्ट वैलू पूट कर देंगे इतना ना करकर हमें जब पेपर में हम छोल करेंगे यह सब न लिखकर हमें यदि यह याद है तो हम डिरेक्ट इसमें वैलू पूट करेंगे और answer निकाल लेंगे यानि आनि आर वन कितना है हमारा two हाथ वन कितना हfach five अपवं AU एस्टू क्या हो जाएगा हमारा फों आप जो यहां से कटता जוכ काट दो दो से कट जाएगा यानि कितना ओजाएगा पांच बटे दू तिया छे यह यानि जो ans याओ इस त Only façon कुण से ठीक है option a option a is the right answer ठीक है दोस्तों आप इसको इस तरीके से कर सकते हो अब बढ़ते है next question पर next question है हमारा एक लंबरते बेलन के आधार की तरिज्ज़ और वर्क सतय का छेतवल करम से आर यूनिट और तो फोर पाई आर एच वर्क यूनिट है तो बेलन की उचाय क्या है एक अच्छा होता है तूः पाई और कि यहाँ पर है और है यहाँ पर हम्हें है इसके बराबर क्या आ तो bı h तरिच आ रहे हैं तो आ रहे हैं थिए पाई से हम पर हम और जाएगा ठीक एडिकर यहाँ पर कमें तो यहàँ तोड़ी सी लैंग्वेज इस तरीके से बना देते लिए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट कोश्चन पर नेक्स्ट कोश्चन है हमारा 50 मीटर व्यार्ष वाला एक कुमा 14 मीटर की गहराई तक खोड़ा जाता है और उससे निकाली गई मिट्टी को उसके चारो और 5 मीटर की चोड़ाई तक फैला कर एक शेबूत्र बना दिया जाता है तो इस शेबूत्रे की ओचाई होगी दोस्तों एक बहुत जाद इंपोटेंट कोश्चन है आप अच्छे से इसको समझो 20 मीटर व्यास वाला एक कुमा है 14 मीटर की गहराई तक खोड़ा गया है यानि के यहां पे जब कुमी के बात कर रहे हैं व्यास दिया है यानि व्यास से हम क्या निकाल लेंगे तिरिज्ज में और क्या हो जाएगी और होती है हमारी व्यास की हाधी यानि के यह जायकी 10 सेंटिमीटर इसी परकार जो लंबा यानि गहराई हाइड दे दी कितनी 14 मीटर में दीये है ये भी मीटर है ये भी मीटर है उसके वाद उससे निकाले गए मिट्टी को उसके 4 तरफा 5 मीटर की चोड़ाई तक फैलाकर एक चबूत्ता बना दिया अब चबूत्रे में जब गए हम तो चबूत्रे की जो रेडियस होगी कितनी 10 मीटर तो ये और 5 मीटर क्या फिला दी मिट्टे निकाल के तो चोड़ा कितनी हो जाएगी पूरी ये हो जाएगी यानिक जो उसकी 30 10 पलस 5 यानि कितनी 15 मीटर हमें निकालने क्या है चबूत्रे की तो यहां से चबहोत्रे की जो हमारे रेडियस निकालने के लिए क्या करेंगे अब जो कुमेगा जो आई तन है वे कायते नियानिके pi r square यानि r कितना है हमारा 10 into 10 into h कितना 14 अपोन इसको भाग कर देंगे अब अंदर क्या बच गया हमारा pi बच जाएगा हमारा वही जब चबोतरा बनगा चबोतरा यानि कि क्या होगा वर्थ यानि अब इसको क्या करेंगे वर्थ के चित पल से बाग कर दो यानि वर्थ का चित पल क्या होगे हमारा pi r square r क्या होए हमारी 15 ठीक है जी और खोकला बना है तो 15 का square minus 10 का square इससे स्कों भाग कर देंगे तो हमारा क्या निकल के आ जाएगी हमारी आ जाएगी चेप गूत्रे की उस्याई पाइस से यह होगे हमारा चोदर सो बटे यह कितना हो जाएगा हमारा एनके एक और जोड़ो एक बार घटा लो जब जोड़ेंगे तो 25 और घटाएंगे तो पांच ठीक है इसको आप लिख लो ऐसे चाहिए यह सो गोना चोदा भी तो यह सी त्रीके से है और 25 गोना 25 इसको पांस से काड़ देंगे 25 को सो ठीक है यानि कितना हो गया 14 चोड़ कितने हो गये चोदा चोगा 56 बटे 5 इसे इसको भाग कर देंगे 55 पचे कम 5 और 5 दूनी 10 ठीक है दूर्स तो इतने मीटर ये क्या हो जाएगी चब उत्रे की ऊचाई एक अच्छा कोशन था करना क्या था जो यानि कि हमारा खोकला एक वो बन गा यानि कुवा किस तरीके का होता है हमारा बे कर जाती है तो इस कंशेप्ट को आप इसी तरीके से याद रखना ठीक है दोस्तों आप बढ़ते आगे कोशन पर आते हैं अगला कोशन है दो विडियो को आप लाइक जरूर करें शेयर करें और हमारे जो चैनल है वैप स्टेड़ी पॉइंट को इसको सब्सक्राइब करना ने भूले इन कोशन को आप बार बार रिपीटी करके इस वीडियो को देखते रहे इसका डिविजेज जितरे जादा करोगे तो आपको उतना ही फायदा होगा जहें दोस्तों धन्यवाद मिलते हैं कल फिर एक नई वीडियो के साथ में